नमो राघवाय। <clears throat> जय श्री सीताराम। अभी हमारी सभी तुलसाएँ बहुत अच्छी लग रही हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख ही रहे होंगे। और ये दो तरह की तुलसाएँ, ये श्याम तुलसाएँ, श्याम वर्ण है जो, ये श्याम तुलसाएँ और ये राम तुलसा है। तो अब सर्दी बढ़ने लगी है थोड़ी थोड़ी, इसलिए हम आप सभी भाई बहनों तक एक अपना संदेश भेज रहे हैं कि अब तुलसा जी को सभी लोग अपने को उड़ाना शुरू कर दें, कपड़े कर लें और रात्रि को तुलसा जी को उड़ाया करें, वरना उन्हें सर्दी लग जाएगी। जो भी, या उन्हें पौधों के साथ सपोर्ट में रख दें। जैसे ये पौधे हैं, अनेक पौधे, इनके साथ जो ये तुलसा रखी हुई हैं, वो देखो कितनी हरी भरी तुलसा रखी हुई है। और ये तुलसा जो हम प्रतिदिन जल चढ़ाते हैं, पूजा करते हैं, ये तुलसा जी अभी से कुछ पत्ते इनके झड़ भी गए, क्योंकि श्याम तुलसा कुछ पत्ते हरे हैं, अभी गए नहीं हैं हालांकि, लेकिन अब हम इन्हें भी सपोर्ट में ही रख देंगे, क्योंकि अकेली तुलसा रहने से ज़्यादा सर्दी लगती है। हम रात को उड़ाते भी हैं, ये इनकी कपड़े हैं तुलसा मैया के, इन्हें हम पूरी रात को ढक भी देते हैं, फिर भी फ़र्क जाता है। जो साथ में सपोर्ट में रहती हैं पौधों के, उन तुलसा का कुछ नहीं, सब एकदम हरी भरी रखी रहती हैं। इसलिए सभी लोग अपनी अपनी तुलसा जी को उठा करके और दूसरे पौधों के साथ सपोर्ट में रख दें। जहाँ भी तुलसा जी सपोर्ट में रहेंगी वहाँ तुलसा जी हरी भरी बनी रहेंगी, <coughs> क्योंकि तुलसा बगैर भगवानी पूजा नहीं होती है। थोड़ी ये लंबी बहुत थी, इसलिए इनको भी अभी से सर्दी का एहसास हो गया। हालांकि ये हरी हो जाएंगी, ये हमने अभी रखी हैं, कल सपोर्ट में ले जाके रखी हैं, लेकिन ये हरी हो जाएंगी, हम इनको हरी कर लेंगे। हाँ, लेकिन फिर भी यदि बाई चांस आपकी तुलसा जी सूख जाती हैं तो उन तुलसा जी को आप अकारण किसी कोई कोई हम देखते हैं, आज ही हमने देखा कि कूड़े की गाड़ी में तुलसा जी डली हुई थी। इस तरह से तुलसा जी का निरादर नहीं करना है। तुलसा जी की जो सूखी तुलसा जी हों उनको लेकर के आप रख लेते हैं। पहले ये इनकी जो छोटी छोटी डंडी होती है, मैंने कई वीडियो बना रखी हैं, कई वीडियो, उनमें इन छोटी छोटी डंडियों की बहुत अच्छा दीपक जलता है, जो भगवान के सामने दीपक जला लिया करो। और जो मोटी मोटी डंडी रहती है, ये डंडियाँ, इनका हवन अच्छा होता है। एकादशी व्रत वाले दिन, पूर्णिमासी वाले दिन तुलसा जी का आप थोड़ा सा कपूर और घी डाल करके हवन कर लिया करो। और हवन के बाद भी आप जैसे इतनी वो नहीं कर रहे हो तो बची हुई तुलसी के यदि आपके अड़ोस में, पड़ोस में, रिलेशन वालों में जो आया है वो तो जाता ही है, सबके यहाँ कोई ना कोई जाता आता रहता है मिलने जुलने वाला, तो वहाँ तुलसा जी की लकड़ी उसे अवश्य दिया करें। हम भगवान भक्तों को तो यह विशेष तौर पर ख्याल रखना ही चाहिए, क्योंकि वो लोग तो आत्मा तो सबकी एक ही है, आत्मा तो परमात्मा में लीन होने के बाद किसी का भी भेदभाव रहता नहीं है। वो तो सब एक ही है, जहाँ से आए जहाँ चले जाते हैं सब लोग। लेकिन अब कुछ हैं जो नहीं भजन करना चाहते हैं, वो चले जाते हैं। यदि उन व्यक्तियों को भी या तुलसी की लकड़ी प्राप्त हो जाती है तो वो गोलोक धाम को चले जाते हैं। हमारे साधु संत महात्मा ग्रंथ भागवत चाहे कहीं भी आप देखो, सब जगह तुलसा की महिमा इतनी है, उस व्यक्ति के तुलसा जी मिल जाती हैं तो उसको मुक्ति प्राप्त हो जाती है। इसलिए उसकी मुक्ति के लिए थोड़ा सा हम प्रयास कर सकते हैं। इसलिए तुलसी की लकड़ी इतनी अनमोल लकड़ी है, इतनी अनमोल लकड़ी कि इसको अकारण कभी आपके घरों में सूख रही हैं तो इनको कभी भी आप फेंकना नहीं। आप अपनी तुलसा जी को घर पे बांध के रख लेना। इनके तीनों काम कर सकते हो, दीपक जला सकते हो, हवन कर सकते हो और मृतक शरीर को दाह क्रिया में आप इसे उसे दे करके अपना एक नागरिक होने का धर्म निभा सकते हो। हम जो हैं, यदि हम किसी के लिए अच्छा सोचेंगे तो वो हमारे लिए अच्छा सोचेगा। दुष्टों के लिए कुछ सोचना नहीं है, दुष्टों को दुष्ट प्रवृत्ति में जीने दो, उससे कुछ लेना देना नहीं है। जो क्योंकि एक छोटी सी वो है, कभी मैं सुनाऊँ, एक माँ थी, वो कभी भगवान भजन नहीं करती थी। उनसे कहा कि उनके वो किसी ने कहा अरे उनके लिए कुछ ऐसा करो जिससे वो भगवान भजन कर लिया करें। तो उनके लिए एक हर डाल दिया कि सारे दिन निकलेंगी तो वो कहेंगी अरे हर किसने डाला, हर किसने डाला। लेकिन नहीं, उन्हें तो कहना ही नहीं था। उनने कहा जब वो निकली, कह रहे ये धत्ती खोदा किसने डाला। जिसे भगवान से प्रेम नहीं है, जो दुष्ट प्रवृत्ति के हैं वो नहीं करेंगे, लेकिन हमें अपना फर्ज निभाना। इसलिए हमारी तुलसा जी को आप एक बहुत ही मुक्ति का मार्ग मानते हुए इनकी एक एक डंडी का उपयोग आप करें। इनको ऐसे नहीं, पहले आप इनको हर कीमत पे वस्त्र उड़ा करके सामूहिक रख करके इनको सर्दी से बचाओ। पहले सर्दी लगने मत दो, औषधि है इनको। हाँ, बाई चांस सर्दी लग जाती है, आपकी तुलसा जी सूख जाती हैं, तो उनका भी आप सदुपयोग करें, अपने लिए, जाने वालों के लिए और भगवत भजन के लिए। तुलसा जी की और माला तो होती है, माला को तो सभी जानते हैं कि तुलसा जी की माला का जप करने से हमें भगवानी प्राप्ति होती है, लेकिन उसके लिए तो भगवत बहुत बड़ी कृपा चाहिए जब हमारे हाथ में तुलसी की माला हो और हम भजन करें, वह तो बहुत बड़ी कृपा का एक ईश्वरी कृपा के बिना माला हाथ में नहीं आ सकते। जिसके हाथ में माला आ गई, उसका तो जीवन ही बदल जाता है। जिन लोगों के हाथ में माला नहीं है, सिर्फ़ तुलसी पे एक लोटा हम गृहस्थ लोग जल चढ़ा पाते हैं। तुलसी जी को बस ज़्यादा सेवा नहीं कर पाते हैं। एक लोटा जल थोड़ा सा सिंदूर लगा पाते हैं माता के, और बस थोड़ी सी कभी कभार जो पूजा करते हैं उन भक्तों के लिए यह संदेश है। नमो राघवाय, जय श्री सीताराम। बोल तुलसा मैया की जय। जय जय श्री सीताराम, जय जय श्री सीताराम।